ये किस्सा शुरू होता है महादेव की नगरी बनारस से यूपी के साथवे मुख्यमंत्री तमाम कॉंग्रेस नेताओं की तरह बनारस से ही थे कॉंग्रेस पार्टी के कद्दावर नेताओं की लिस्ट में एक से एक नेता शामल है जिनकी देश भर में जद भी बहुत है आज ऐसे ही एक अद्दावर नेता की बात करेंगे जो तरप्रदेश के मुख्य मंत्री भी रहे और केंद्र में रेल मंत्री बन कर रेलवे को भी अपनी सेवाएं दी जी हाँ हम बात कर रहे हैं कमलापती तुरपाथी की जो अपनी तरह के एक मात्र नेता हुए जिनको सकारात्मक रूप से याद करने की कई वज़ा ही हैं कमलापती तुरपाथी राजनीती की एक ऐसी श्रक्सियत रहे जिनसे जुड़े किसे कुछ न कुछ सिखाते ही हैं नमस्कार मैं जोती श्रवास्तव और आप देख रहे हैं सी नियूस भारत में हमारी खास सिरीज किस्सा उत्तर प्रदेश के मुख्य मंत्रियों का आज के इस एपिसोड में हम आपको बताएंगे यूपी के साथवे सीम के बारे में जो थे कमलापती तुरपाथी 3 सितंबर 1905 ये वही दिन है जब राजनीती को होबी और प्रफेशन दोनों समझने वाले कमलापती तुरपाथी का जन हुआ काशी विद्यापीट से पढ़ाई की, शास्त्री और डिलीट की उपलब्दियां प्राप्ति की अब यूपी में शास्त्री करने से पहले उसे समझना भी जरूरी था फिर क्या, अकपार आज में पत्रकार के तौर पर अपना कारियर शुडू किया हिंदी और संस्कृत दोनों भाशाओं के जानकार थे, तो लिखते भी बढ़िया थे उस दौर में गांधी जी ने ऐसा महौल ही बना दिया था कि जेल जाना और पुलिस से मार खाना चोपाटी घूमते हुए भेल पूरी खाने जैसा लगता था फिर क्या, कमला पती भी आंदोलनों में पाटे से पेट करने लगे और जेल जाने लगे महे 16 वर्ष की आयू में आसाहयोग आंदोलन के दौरान जेल गए धीरे धीरे यूपी की राजनीती में बड़ा नाम बनने लगे 1937 की चुनाब में विधान सभा में चुने गए ये सिलसिला लंबे समय तक जारी रहा फिर 1946, 1952, 1957, 1962 और 1979 में भी चुने गए राजनीती में प्रवेश के बाद कद इतना बड़ा कि आजादी के वक्त बनी सन्विधान सभा के भी सदस से रहे अब इतनी मेहनत कर रहे थे तो सबकी नजर में छाप तो छोड़नी ही थी फिर क्या? यूपी की राजनीती में कमला पती तृपाठी का एक अपना गोट था इनकी बाकी नेताओं जैसे चंद्रभानु गुपता और तृभुवन नरायन सिंग से बनती नहीं थी ये राजनीतिक दुराग था वेक्तिगत नहीं पर राजनीती चीज ही ऐसी होती है कि सब को कुछ ना कुछ करने पर बात दे कर देती है जैसे कि हमने आपको पहले बताय था कि किन हालातों में सुचिता कृपलानी को मुख्य मंत्री बना दिया गया था अपना राजनीती करियर स्वतंतरता आंदोलन से शुरू करने वाले कमलापती तुरपाथी अंग्रेजों के खिलाफ अपनी आवाज बुलन करने से कभी नहीं चूटके ये कैसा दौर रहा जब लोग पंडित कमलापती तुरपाथी को जानने लगे थे कॉंग्रेस पार्टी के भीतर सबसे चर्चित चहरू में पहला नाम कमलापती तुरपाथी का ही आने लगा था चार अप्रेल 1971 को देश के सबसे बड़े राजे उत्तर प्रिदेश की कमान पंडित कमलापती तुरपाथी को दी गई यानि उन्हें सूबे का मुख्य मंत्री बनाये गया उनका ये कारेकाल लगभग 2 साल 69 दिन का रहा आगे चलकर 12 जूं 1973 को उन्होंने सीम पत को त्याग दिया लेकिन अपने राजनातिक करियर को उन्होंने रुकने नहीं दिया साल 1975 से 1977 तक और इसके आगे के समय में यानि साल 1980 में केंदुर में मंत्री पत पर बैठी रेल मंत्री बनकर रेलवे को इन्होंने अपनी सेवाई दी रेल मंत्री रहते हुए पंडित कमलापती त्रपाथी ने बड़े कामों को अन्जाम दिया जमीन पर कई नई ट्रेनों को तारा वही पंडित कमलापती त्रपाथी ने 8 अक्टूबर 1990 को दुनिया से विदा ले लिया कमलापती कोई साधार नेता नहीं थे बलकि अपने उसूलों पर चलने वाले और कभी साथी का साथ ना छोडने वाले नेता के रूप में अपनी पहचान बना चुके थे एक ऐसे हिम्मती नेता जो असी के दशक में भी इंदुरा गांधी से व्याचारिक मद्भेद में दो-दो हाथ कर सकते थे जीवन भर कॉंग्रेसी रहे पंडित जी की चार पीड़ी कॉंग्रेस से ही जुड़ी है खैर आपको हमारा ये एपिसूट कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताईएगा हम फिर हाजर होंगे यूपी के एक और नए मुख्यमंत्री की नए कहानी के साथ तब तक मुझे दीजे इजासत नमस्कार